Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो आप गूगल डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, इसको आप लोग चाहते हैं कि आपके file manager में सेव हो, तो मैं दोस्तों जो तरीका आप लोगों को बताने वाला हूँ, इससे आप जो है सारी रिकॉर्डिंग जो फाइल होती है उसे आप अपने file manager में कर सकते हो। तो फाइनली आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं यहाँ पर जो गूगल डायलर ओपन करता हूँ तो यहाँ पर इस नंबर पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक ऑप्शन हिस्ट्री का, इस पर मैं क्लिक करता हूं। यानी नंबर पर क्लिक करने के बाद हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा। हिस्ट्री के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं सारी रिकॉर्डिंग फाइलें यहाँ पे रहती हैं। तो इनको हमें करना है अपने जो है गूगल फाइल में, सॉरी जो है file manager में। तो यहाँ पे आप लोग जब लिसन टू रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ आपको करना होगा। जब लिसन टू रिकॉर्डिंग पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा। आप थोड़ा नीचे आएंगे, अगर ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो ड्राइव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे इस रिकॉर्डिंग फाइल का नाम यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। इसका नाम आप चेंज भी कर सकते हो, आप अपने हिसाब से रख सकते हो जो भी नाम रखना चाहते हैं इस फाइल का। इसके बाद यहाँ पे जस्ट इसके नीचे आप लोग देखेंगे लोकेशन है, यानी इसकी लोकेशन आप में कहाँ होनी चाहिए। तो यहाँ पे बैक आ जाते हैं, माई ड्राइव में कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माई ड्राइव कर देते हैं। इसमें जिस भी आप जो है माई ड्राइव या कंप्यूटर शेयर विथ मी, यहाँ पे कहीं भी कर सकते हैं फाइल। मैं आपको सजेस्ट करूँगा जो माई ड्राइव का ऑप्शन है इसी पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप अकाउंट चूज़ कर सकते हैं। अकाउंट का मतलब आप ईमेल आईडी कोई एक चूज कर लीजिए। यहाँ पे ईमेल आईडी चूज कर लेंगे। राइट साइड ऊपर की तरफ आपको सेव का ऑप्शन मिलता है, आपको सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेव के ऑप्शन पे दोस्तों जब आप क्लिक कर देते हो तो यहाँ पे सेव हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं हम अपने होम स्क्रीन पे, बैक आ जाएंगे। अब जो यहाँ पे जो हमारी ड्राइव थी, ये ड्राइव जो हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये ड्राइव देख सकते हैं, ओपन कर लेते हैं। आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, वैसे फ़ोन में ऑलरेडी रहता है ड्राइव। आप इसको ओपन करेंगे, जो भी परमिशन मांगेगा दे देंगे। इसके बाद आप यहाँ देखेंगे जिस अकाउंट में आपने किया है वो फाइल यहाँ पे दिखेगी। राइट साइड ऊपर की तरफ क्लिक करके कॉर्नर में प्रोफाइल पर यहाँ पे ईमेल आईडी आप चेंज भी कर सकते हो। जो ईमेल आईडी आपने किया है सेव जिसमें, यहाँ पे क्लिक करेंगे और रिकॉर्डिंग आप यहाँ से प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पे राइट साइड ऊपर की तरफ देखेंगे थ्री डॉट मिलता है, थ्री डॉट पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, आपको डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। बस इतना काम आप लोगों को करना है। और जब यहाँ पे आप लोग डाउनलोड कर देते हैं दोस्तों, तब ये देख सकते हैं ये वन फाइल डाउनलोड है, तो ये फाइल जो है डाउनलोड हो जाती है हमारे file manager में। तो इसी तरीके से सारी रिकॉर्डिंग, यानी जो भी रिकॉर्डिंग आप अपने file manager में रखना चाहते हैं, file manager में सेव करना चाहते हैं, वो सारी रिकॉर्डिंग इसी तरीके से आप एक एक करके कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं file manager में ये रिकॉर्डिंग आ जाती है, आप इसको यहीं से प्ले कर सकते हो। अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।